हलो दोस्तो एक बार से स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में जिसका नाम है बिच्छरब टीवी हम आपको हर रोज एक नए बिजनस के बारे में बताते हैं तो आज मैं आपके लिए एक नए तरीके के बिजनस के टिप लेकर आई हूं जिसका के नाम है प्लास्टिक शूज मेंकिंग बिजनस इसमें मैं आपको बताओं कि कैसे आप प्लास्टिक शूज का निर्मान करके बाजार में बेच कर अराम से महीने में बहुत लाखों कमा सकते हैं प्लास्टिक शूज मेकिंग बिजनस क्या है जैसे कि हम सब जानते हैं प्लास्टिक शूज का यूज बारिश के दिनों में किया जाता है क्योंकि उस समय में अगर हम लैदर के शूज पहनते हैं तो लैदर खराब हो जाती है गाउं में जे काफी प्रचलित है हर वक्त इसका इस्तमाल किया जाता है पारिश में पानी में चलने से आपको बहुत परेशानी होती है ऐसे में लादर शूज खराब होते हैं तो ऐसे में आप जे बैतर होगा कि आप प्लास्टिक शूज पहनने अब में हम बात करते हैं इस बिजनस पर में यूज होने वाली मशीने और उन पर आने वाली लागत के बारे में इसमें मैं आपको दो तरह की मशीनों के बारे में बताऊंगी पहली हमारी है प्लास्टिक शूज इंजक्शन मेकिन मशीन जे एक बड़े स्टल पर बिजनस च दूसरी हमारी है रोट्री शू मेकिंग मशीन इस पर आपकी जो लागत आती है वह 2 लाक रुपए जय मेशेंपक योई प्लास्टिक शू страх मेकिंग मशीन 18 का कि जो है शूज बना सकती है और दूसरी रोट टैरी शूज मेकिंग वाली मशीन जो है वो एक गंटे में 70 तीस जो है बना सकती है अब हम बात करते हैं इसमें कौन-कौन सा जो है रो मटीरियल है वो यूज किया जाता है इसमें हमको सिर्फ तीन ही चीजे चाहिए होती है एक यह हम डाइ यूज करते हैं हमें वो चाहिए अब अगर हम कोई बिजनेस शुरू करते हैं सबसे पहले हम सोचते हैं कि उस बिजनस में हमें कितना प्रॉफित होगा तो दोस्तों इस बिजनस में अगर आप जो है प्लास्टिक शूज एंज्यक्शन मेकिंग मशीन यूज कर प्लास्टिक करो आप सबसारा हमानि मम झाल। आज आपने हमारी इस वीडियो के दुवारा देखा कि कैसे हम शूज मेकिंग बिजनस स्टार्ट करके उससे ज्यादा से ज्यादा जो है लाखों रुपए कुमा सकते हैं तो आगे आल भी हम आपको शोटे बड़े बिजनस के बारे में जानकारी रेंगे इसके लिए हमारी चैनल विजवाब टीवी को लाइक और सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना ना वाली है झाल झाल